हेलो स्टूडेंट्स, तो लास्ट टाइम हम लोग पढ़ रहे थे अपने मैथ्स वन का second chapter that is matrices, और पिछली बार हम लोगों ने स्टार्ट किया था Exercise 2.6। हम लोगों ने देखा था कि इक्वेशंस को सॉल्व करने के दो मेथड्स होते हैं, एक मेथड ऑफ इन्वर्जन और एक मेथड ऑफ रिडक्शन। पिछले वीडियो में मेथड ऑफ इन्वर्जन अपना खत्म हो गया था। आज के इस वीडियो में we are going to start with method of reduction. आज के इस वीडियो में हम लोग क्या स्टार्ट करने वाले हैं, मेथड ऑफ रिडक्शन। अब मेथड ऑफ रिडक्शन कैसे करना है ये तुम लोग बस देखते जाओ, समझते जाओ। एक बार तुम लोग अगर स्टेप समझ लोगे, देखो किसी भी मेथड के अंदर सबसे बड़ी बात पता है क्या होती है, स्टेप्स। कि यार पहले कौन सा स्टेप करना है, बाद में कौन सा स्टेप करना है। एक बार स्टेप्स अगर समझ में आ गए और तुमने प्रैक्टिस कर लिया दो तीन बार, दिमाग में तो अपने आप ही बैठ जाते हैं, फिर तो सब आसान हो जाता है। चलो देखो यहाँ पर क्या लिखा है, express the following equation in matrix form and solve them by method of reduction. Method of reduction से सॉल्व करना है, रिडक्शन मेथड। अब जरा ध्यान से देखना क्या करना होता है इसमें। सबसे पहले इक्वेशन लिखो, जैसे पिछले वाले में करते थे। तो यहाँ पे लिख देता हूँ मैं गिवन इक्वेशंस। क्या लिख देता हूँ मैं, गिवन इक्वेशन। क्या क्या इक्वेशन दिया, x plus three y is equals to two. तो मैं लिख देता हूँ यहाँ पे x plus three y is equals to two. ये क्या हो गया अपना फर्स्ट इक्वेशन, ठीक है, अच्छी बात है। फिर यहाँ पर दे दिया three x plus five y is equals to four, तो ये भी लिख देता हूँ मैं three x plus five y is equals to four, ये भी लिख देता हूँ मैं। ये हो गया इक्वेशन नंबर टू। समझ में आ गया, ये दो इक्वेशन दिए। फिर इनका लिखो मैट्रिक्स फॉर्म, जैसे पिछले वाले में करते थे। तो मैं लिखूंगा यहाँ पे इन मैट्रिक्स फॉर्म। क्या लिखूंगा मैं, इन मैट्रिक्स फॉर्म। तो मैट्रिक्स फॉर्म में कैसा लिखा जाएगा, एक टू बाई टू का मैट्रिक्स बनेगा, क्योंकि चार ही दो ही इक्वेशन है ना। तो यहाँ पे कुछ नहीं है, एक्स के बाजू में यानी वन, यहाँ पे एक्स के बाजू में क्या है थ्री, तो यहाँ पे आ जाएगा थ्री। यहाँ पे वाई के बाजू में थ्री है तो थ्री, यहाँ पे फाइव है तो फाइव, ईजी है एकदम। फिर यहाँ पर एक मैट्रिक्स बनेगा जिसमें क्या आ जाएगा एक्स और वाई, फिर is equals to के उस साइड में यहाँ पे टू और फोर लिखा है, तो यहाँ पे भी आ जाएगा टू और फोर। ईजी है एकदम, समझ में आया। अब इस वाले मेथड के अंदर देखो यहाँ तक सब सेम था, जैसा मेथड ऑफ इन्वर्जन करते थे वैसा यहाँ पर भी था कि पहले इक्वेशन लिखा फिर मैट्रिक्स फॉर्म लिखा, लेकिन इसके आगे सब कुछ अलग है। यहाँ पर हम लोग इन तीनों को नाम नहीं देंगे, इसको ए एक्स बी ऐसे नाम देते थे ना, यहाँ पे नाम देने की ज़रूरत नहीं है। डायरेक्टली इसी को, ये जो बन गया ना, इसी इक्वेशन को यहाँ पे सॉल्व कर दिया जाएगा। पता है करना क्या है हम लोगों को, करना कुछ यूँ है कि यहाँ पर जो भी मैट्रिक्स है, यहाँ पर इस पोजीशन पे देखो, मैं इस पोजीशन की बात कर रहा हूँ, फर्स्ट पोजीशन पे, इस फर्स्ट पोजीशन पे जो भी मैट्रिक्स है, चाहे वो टू बाई टू का है चाहे वो थ्री बाई थ्री का हो, उसको हम लोगों को ट्रांसफॉर्मेशन का यूज़ करके, ट्रांसफॉर्मेशन का यूज़ करके हम लोगों को उसको बना देना है एक अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स। क्या बना देना हम लोगों को उसको, एक अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स। याद रखना इस चीज़ को।
हम लोगों को ट्रांसफॉर्मेशन का यूज़ करके वहाँ पर जो भी मैट्रिक्स दिख रहा है उसको क्या बना देना है, एक upper triangular matrix. Upper triangular matrix समझते हो क्या होता है? अगर टू बाय टू की मैं बात करूँ तो यहाँ पे चार एलिमेंट्स होते हैं, एक दो तीन चार। अपर ट्रायंगुलर ये होता है ना जहाँ पर ये वाला एलिमेंट क्या होना चाहिए, ज़ीरो। मतलब ये ऊपर वाला ट्रायंगल छोड़ के इन तीनों में कुछ भी हो चलेगा, ये वाला एलिमेंट ज़ीरो होना चाहिए। और अगर इधर ये थ्री बाय थ्री का मैट्रिक्स होता, कैसा मैट्रिक्स होता, थ्री बाय थ्री का, देखो ऐसे, तो वहाँ पे क्या हो जाता है, ये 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 सारे एलिमेंट्स होते हैं और यहाँ पे तीनों क्या हो जाते हैं, ज़ीरो हो जाते हैं। मिला जुला के ऊपर वाला ट्रायंगल कुछ भी हो, यहाँ पे कुछ भी एलिमेंट्स हो चलेगा, लेकिन ये नीचे तीन क्या होने चाहिए, ज़ीरो। और टू बाई टू में ये कोने का एक क्या होना चाहिए, ज़ीरो होना चाहिए। इसको बोला जाता है अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स। ऊपर का ट्रायंगल कुछ भी हो वहाँ पे नंबर चलेगा, नीचे यहाँ पर ज़ीरो होना चाहिए टू बाई टू में, और यहाँ पे ये तीन में ज़ीरो होना चाहिए थ्री बाई थ्री में। इसको बोलते हैं अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स। यहाँ पे ट्रांसफॉर्मेशन करनी है और क्या बनाना है, अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स। तो तुम लोग मुझे एक बात बताओ, ये कौन सा मैट्रिक्स है, टू बाई टू का है कि थ्री बाई थ्री का थ्री का है? ये तो टू बाई थ्री का, सॉरी ये टू बाई टू का है कि थ्री बाई थ्री का है, तो टू बाई टू का है। इसका मतलब हम लोगों को इस एलिमेंट को ज़ीरो बनाना है। यहाँ पे अगर मैं पॉइंट आउट करूँ तो ये जो एलिमेंट है इसको हम लोगों को ज़ीरो बनाना है ताकि वो अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स बन जाए। तो यार इसको कैसे ज़ीरो बनाएंगे, तो बहुत सिंपल है, ट्रांसफॉर्मेशन में पढ़े थे। ये आर टू के अंदर आता है तो मैं लिख देता हूँ यहाँ पे आर टू में सारे चेंजेस करने। क्या करेंगे, ये आर टू ऑलरेडी थ्री है तो मैं लिख देता हूँ, ठीक है आर टू में थ्री है। ये जो आर वन है, ये आर वन के अंदर यहाँ पे क्या लिखा है, वन लिखा हुआ है। आर वन में यहाँ पे क्या लिखा है, वन। क्या मैं वन को भी थ्री बना सकता हूँ? हाँ, अगर मैं वन को थ्री से मल्टीप्लाई कर दूँ तो आर वन को मैं थ्री से मल्टीप्लाई कर देता हूँ। ये ऑलरेडी थ्री है, इसको थ्री से मल्टीप्लाई कर दिया, ये थ्री बन गया। अब दोनों को कर दो माइनस थ्री माइनस थ्री हो गया जीरो, जीरो ही तो चाहिए था। तो आर टू में से माइनस करेंगे इसको, लेकिन उससे पहले इसको थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री वन सा थ्री और थ्री माइनस थ्री क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। समझ में आया? ऐसा ट्रांसफॉर्मेशन हम लोग पहले बहुत कर चुके हैं। तो चलो फटाफट ये ट्रांसफॉर्मेशन अप्लाई करते हैं। आंसर क्या आएगा यहाँ पर देखो जरा, देखो चेंजेस आर टू में करने हैं तो आर वन को कॉपी पेस्ट कर लेंगे, ट्रांसफॉर्मेशन में सिखा चुका हूँ। आर टू में चेंजेस करना है तो आर वन को एज इट इज लिख के रख लो वन थ्री। यहाँ पर तो कोई चेंज होता ही नहीं एक्स और वाई वाले में। यहाँ पर आर वन को लिख के रख लो क्योंकि आर टू इधर भी चेंज होगा इधर भी चेंज होगा। अब आर टू में देखो करना क्या, आर टू आर टू यहाँ पे क्या लिखा है थ्री, ठीक है थ्री माइनस थ्री, तो मैं भी लिख देता हूँ थ्री। आर वन इसके करस्पॉन्डिंग में आर वन क्या लिखा है वन, तो थ्री माइनस थ्री वन सा कितना होता है थ्री होता है, थ्री माइनस थ्री कितना हो जाएगा जीरो, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा जीरो, खत्म। अब यही सेम चीज़ इस एलिमेंट के लिए करेंगे, आर टू यानी यहाँ पर क्या ले लेंगे five minus three, R one R one यानी फाइव के ऊपर क्या आर वन है थ्री है, थ्री, तो फाइव माइनस थ्री थ्री ज़ा नाइन, फाइव माइनस नाइन कितना होता है माइनस फोर, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा माइनस फोर आ जाएगा, सिंपल एकदम। और यही सेम काम राइट हैंड साइड में भी होगा, आर टू आर टू यानी कि फोर Minus three, R one, R one इसके ऊपर क्या है, टू है, फोर माइनस थ्री टू ज़ा सिक्स कितना आएगा, माइनस टू, तो यहाँ पे आ जाएगा माइनस टू। सिंपल एकदम, है ना। और बस यही एक काम करना है, ये तो बन गया अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स, इसी को बोलते हैं ना, यहाँ पर जीरो, ये ऊपर के ट्रायंगल में नंबर्स रहते हैं, यहाँ पे नीचे जीरो रहता है, यही होता है अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स, काम खत्म। समझ गया। इस स्टेप के बाद बहुत आसान है, ये जो मैट्रिक्स फॉर्म तुमने बनाया ना, अब इसको कर दो ओपन, इसको क्या कर दो, ओपन। ओपन कैसे करते हैं समझ में आता है, मैं बताता हूँ। ये रो इस कॉलम में मल्टीप्लाई होगा, तो ये रो जब इस कॉलम में मल्टीप्लाई होगा तो कैसे होगा, वन एक्स मतलब कि एक्स, थ्री वाई मतलब कि प्लस थ्री वाई। देखो ऐसे ही होगा, ये रो कॉलम में मल्टीप्लाई होगा ना, तो वन एक्स से मल्टीप्लाई हो जाएगा, वन एक्स या एक्स, थ्री वाई से मल्टीप्लाई, थ्री वाई जा वाई, बीच में कुछ नहीं, नहीं प्लस प्लस थ्री वाई। समझ में आया इतना तुम लोगों को? तो देखो one x plus three y, one x plus three y ये is equals to, is equals to में पता है क्या आएगा, इसके सामने जो है पहला वाला टू, तो यहाँ पे आ जाएगा टू। समझ में आया? यहाँ पर ये रो इस कॉलम में मल्टीप्लाई हो गया, ये रो इस कॉलम में मल्टीप्लाई, आंसर यहाँ पे लिखे तो one x plus three y ये इज इक्वल्स टू, मैं यहाँ पे क्या लिखा था टू, तो आ गया टू। समझ में आया इतना? और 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 अभी और भी तो मल्टीप्लाई होगा भाई, नीचे वाला भी तो मल्टीप्लाई होगा, अभी नीचे वाला भी तो इधर मल्टीप्लाई होगा, तो नीचे वाला जब इसमें मल्टीप्लाई होगा तो जीरो एक्स, अब जीरो एक्स मतलब कुछ भी नहीं होता है, zero into anything is nothing, तो जीरो एक्स तो लिखना ही नहीं है। फिर उसके बाद आएगा minus four y, minus four y is equals to यहाँ पे क्या है, माइनस टू है, माइनस टू है। इसको छोड़ो, यहाँ पर ध्यान दो यार, ये माइनस और माइनस कट जाएगा, बचेगा यहाँ पर four y is equals to क्या बचेगा टू। मुझे वाई की वैल्यू चाहिए तो फोर को मैं उधर भेज दूंगा, तो y is equals to two, यहाँ पे फोर मल्टीप्लाई आ रहा तो उधर जाके किधर आ गया डिवाइड में, टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा four, y is equals to one upon two. मुझे y की वैल्यू मिल गई, मुझे किसकी वैल्यू मिल गई, y की वैल्यू मिल गई, y is equals to one upon two. समझ में आया ना? ये रो इस कॉलम में मल्टीप्लाई हुआ, एक इक्वेशन बन गया, इज इक्वल्स टू में आंसर में ये आया। फिर ये रो इस कॉलम में मल्टीप्लाई हुआ तो जीरो एक्स, एक्स तो गायब ही हो गया, माइनस फोर वाई बस बचा, माइनस फोर वाई से मल्टीप्लाई इक्वल्स टू माइनस टू, इसमें से वाई की वैल्यू मिल गई। अब इस वाई की वैल्यू पुट कर देते हैं इधर, तो यहाँ पे जब मैं पुट करूँगा तो एक्स प्लस थ्री, वाई की जगह क्या लिख दिया जाएगा one upon two, one upon two is equals to two, खत्म। तो एक्स तो ठीक है, प्लस थ्री वन ज़ा कितना हो जाता है, थ्री हो जाता है, थ्री वन ज़ा three upon two is equals to two. मुझे एक्स की वैल्यू चाहिए ना, तो मैं क्या करूँगा, ये जो प्लस थ्री अपॉन टू है यहाँ पर, इसको भेज दूंगा उस साइड में, तो उधर जाके क्या हो जाएगा माइनस थ्री अपॉन टू, तो x is equals to two minus three upon two, ठीक है। अब इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर दें, ये टू यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो x is equals to two two ज़ा फोर माइनस थ्री पूरे के अपॉन में टू, फोर माइनस थ्री कितना होता है वन अपॉन में टू।
ये मेरे को मिल गया एक्स की वैल्यू। लो एक्स की भी वैल्यू आ गई, वाई की भी वैल्यू आ गई, वन अपॉइंट टू और वन अपॉइंट टू। समझ में आया? इतना आसान है, देखो बहुत आसान है। इक्वेशन लिखो, मैट्रिक्स फॉर्म बनाओ, और मैट्रिक्स फॉर्म में जो ए वाला मैट्रिक्स था, नाम मत लिखो ए नाम है करके, ये ए वाले मैट्रिक्स को अपर ट्रायंगुलर बना दो, फिर ओपन करो और ओपन अप करने के बाद अपने आप वैल्यू मिल जाती है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, अच्छे से समझ में आएगा तुम लोग को, धीरे धीरे, टेंशन मत लो। इस क्वेश्चन में देखो क्या दिया हुआ है, दो इक्वेशन दे दिए हैं, तो फटाफट यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ गिवन इक्वेशन। यहाँ पर मैं लिख लेते हैं गिवन इक्वेशंस। तो गिवन इक्वेशन है three x minus y is equals to one, three x minus y is equals to one, एक ये इक्वेशन है, four x plus y is equals to six, four x plus y is equals to six, ये एक इक्वेशन, दो इक्वेशन लिख दिया मैंने, ठीक है। चलो आगे सॉल्व करते हैं। अब आगे क्या करेंगे हम लोग, इसको ले लेंगे क्वेश्चन नंबर वन, इसको ले लेंगे क्वेश्चन नंबर टू और लिखेंगे इसका मैट्रिक्स फॉर्म। तो मैं लिखता हूँ इन मैट्रिक्स फॉर्म, इन कौन सा फॉर्म, इन मैट्रिक्स फॉर्म। तो मैट्रिक्स फॉर्म कैसे लिखा जाएगा, एक मैट्रिक्स बनेगा टू बाई टू का, क्योंकि दो इक्वेशन है। यहाँ पर क्या है थ्री, यहाँ पर फोर है, तो थ्री और फोर, कुछ नहीं, माइनस है सिर्फ, माइनस वन, कुछ नहीं है वन, ठीक है। यहाँ पर फिर एक मैट्रिक्स आएगा जिसमें लिखा जाएगा एक्स और वाई, और उस साइड क्या आ जाएगा यहाँ पर वन और सिक्स, तो वन और सिक्स। मैट्रिक्स फॉर्म तो लिखने अपने को आता है। फिर इसको कन्वर्ट कर दिया जाएगा किसमें, अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स में। क्या करना पड़ेगा कन्वर्ट करने के लिए, इसको जीरो बनाना पड़ेगा, इसको जीरो बनाना पड़ेगा। अच्छा इसको जीरो कैसे बनाएंगे तुम लोग सोचो, बहुत सिंपल है यार, ये are to के अंदर है और सीधी सी बात है कुछ भी करूंगा तो आर वन ही बचेगा करने के लिए, तो आर वन। देखो मैं बोल रहा हूँ are to में ये फोर है, इसको थ्री से मल्टीप्लाई कर दो तो थ्री फोर से कितना हो जाएगा ट्वेल्व। ये आर वन में थ्री है, इसको फोर से मल्टीप्लाई कर दो, फोर थ्री से कितना हो जाएगा ट्वेल्व, ठीक है। इसको थ्री से मल्टीप्लाई किया ट्वेल्व, इसको फोर से मल्टीप्लाई किया ट्वेल्व, फिर दोनों को माइनस कर दो, ट्वेल्व माइनस ट्वेल्व जीरो। और सारा आंसर स्टोर कहाँ पे करेंगे, are to के अंदर। कहाँ स्टोर करेंगे, are to के अंदर, सिंपल। और बस यही ट्रांसफॉर्मेशन कर दो, अपना काम हो जाएगा। तो चेंजेस कहाँ करने हैं, are to में। तो are to को छोड़ो, पहले आर वन लिख लो। आर वन क्यों पहले लिख के रखा, क्योंकि आर वन में तो चेंज करना ही नहीं है ना, तो कॉपी पेस्ट करना था, इसलिए उसको पहले कर लिए। यहाँ पर एक्स वाई, यहाँ पर भी आर वन में लोग सेम कॉपी पेस्ट कर लेंगे। Are to में अब चेंजेस करते हैं, क्या आर चेंजेस करने, थ्री are to, तो थ्री are to यहाँ से स्टार्ट करते, four minus four R one, इसके करस्पॉन्डिंग में आर वन कितना है थ्री है, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व माइनस फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व माइनस ट्वेल्व कितना हो जाएगा जीरो, यहाँ पे आ गया जीरो। वाह ये तो अपने को चाहिए था। बाकी भी कर लेते, थ्री are to, अब इसकी बारी R two minus four R one, R one ऊपर क्या दिया माइनस वन दिया हुआ है, थ्री वन ज़ा three, minus minus plus four one ज़ा फोर, तो प्लस फोर, थ्री प्लस फोर कितना होता है सेवन, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा सेवन, सिंपल।
फिर यहाँ पर आ जाओ three three R two, R two में क्या दिया है six minus four, R one कितना दिया है वन, थ्री सिक्स है एटीन माइनस फोर कितना बचेगा फोर्टीन बचेगा, एटीन माइनस फोर फोर्टीन होता है तो फोर्टीन लिख दिया, खत्म हो गया। ये हो गया अपना अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स बन गया, अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स। यही तो बस एक जीरो बनाना था, अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स बन गया। अब इसको ओपन करो, ओपन कैसे होता है तुम लोगों को पता ही है, बताया है मैंने। ये ऐसे मल्टीप्लाई होगा तो थ्री एक्स थ्री एक्स, फिर ये वाई के साथ जाएगा माइनस वन वाई, तो मतलब minus y is equal to में सामने क्या है वन है, तो क्या आ जाएगा वन, खत्म। बाजू में एक इक्वेशन आएगी, ये जाएगा सेकेंड रो इसके साथ, जीरो एक्स का मतलब ही नहीं है, सेवन वाई क्या बचेगा seven y is equal to यहाँ पे क्या दिया फोर्टीन, तो फोर्टीन खत्म। और यहाँ से वाई की वैल्यू मिल जा रही है, सेवन को उधर भेज दो तो y is equals to fourteen, seven वहाँ पे जाके डिवाइड हो जाएगा, सेवन टू ज़ा फोर्टीन होता है, y is equals to क्या मिल गया अपने को टू। अब एक बार y is equals to two मिल गया तो उसको इधर पुट कर दो, तो थ्री एक्स माइनस वाई की जगह लिख देता हूँ two is equals to one, ये माइनस टू, अब देखो मुझे एक्स की वैल्यू चाहिए ना, मुझे चाहिए एक्स की वैल्यू, तो माइनस टू को इधर से उधर भेजता हूँ, इधर से उधर जाके क्या हो जाएगा प्लस टू, तो three x is equals to one तो था, फिर प्लस टू, तो three x one plus two कितना हो जाता है थ्री, इस थ्री को उधर भेज दो तो थ्री ऑलरेडी है अपॉन में थ्री, थ्री थ्री कटेंगे आ जाएगा वन, तो एक्स इज इक्वल्स टू कितना आ जाएगा वन। ये लो मिल गया, x is equals to one, y is equals to two, question खत्म। आसान है ये मेरे हिसाब से ना, मेथड ऑफ इन्वर्जन जो है ना, इन्वर्जन मेथड से भी बहुत ज़्यादा आसान मेथड है ये, अगर तुमको ट्रांसफॉर्मेशन समझ में आती है तो। ट्रांसफॉर्मेशन इसलिए तुम लोगों को थोड़ा बहुत तो सीखना चाहिए, बहुत सारे बच्चे ट्रांसफॉर्मेशन एकदम ही स्किप कर देते हैं। चलते अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अब थोड़ा सा चीज़ें कॉम्प्लेक्स हो जाएंगी क्योंकि भाई साहब एक दो तीन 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 इक्वेशन आ चुके हैं, लेकिन फिर भी हम तो निकालेंगे, हमें कोई नहीं प्रॉब्लम है, हम तो निकालेंगे फिर भी। तो यहाँ पे देखो, पहले हम लोग लिखते हैं गिवन इक्वेशंस, क्या लिखते थे हम लोग गिवन इक्वेशंस। तो गिवन इक्वेशन क्या है एक्स प्लस टू वाई, देखो यहाँ पे इक्वेशन कॉपी पेस्ट करना चालू करते हैं, x plus two y plus z is equals to eight, ठीक है। दूसरा इक्वेशन यहाँ पे दिया two x plus three y minus z is equals to कितना दिया इलेवन। फिर यहाँ पे दिया three x minus y minus two z is equals to five. एक बार चेक कर ले सारा, x plus two y plus z, x plus two y plus z equals to eight equals to two x plus three y minus z, two x plus three y minus z equals to eleven, three x minus y minus two z equals to five. एकदम परफेक्ट। ये चेक करना ज़रूरी है, वरना बाद में पता चलता अगर ये गड़बड़ हुई है ना, ये अगर बाद में तुमको पता चला कि गड़बड़ है तो सब गड़बड़ है फिर। चलो ठीक है, अब इसका मैट्रिक्स फॉर्म लिख लिया जाए फटाफट। तो हम यहाँ पे लिखते हैं therefore in matrix form, in कौन सा फॉर्म, मैट्रिक्स फॉर्म। आज यहाँ पे मैट्रिक्स फॉर्म में लिखते हैं, क्या आ जाएगा मैट्रिक्स फॉर्म में, क्या लिखा है यहाँ पे, कुछ नहीं, one two three, one two three, two three minus one, two three minus one, one minus one minus two, one minus one minus two, खत्म। फिर यहाँ पर एक कॉलम बन जाएगा जिसमें क्या लिखा जाएगा एक्स वाई जेड। फिर यहाँ पर इक्वल टू में उस साइड क्या रहेगा एट इलेवन और फाइव, एट इलेवन और फाइव, सिंपल एकदम। अब चलो इसको क्या बनाना हम लोगों को ट्रांसफॉर्म करके अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स। और मैं बता देता हूँ upper triangular matrix three by three में कैसे बनता है। थ्री बाई थ्री में अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स कुछ यूँ बनता है कि भाई साहब ये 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 तीनों को ज़ीरो बनाना पड़ता है, ये तीनों को ज़ीरो बनाना पड़ता है नीचे से। तो एक एक करके सबको ज़ीरो बनाते हैं। पहले किसको ज़ीरो बनाएंगे, पहले मैं सोच रहा हूँ पहले इसको ज़ीरो बना देते हैं, ठीक है। एक एक करके तीनों को बनाना है, इसको भी, इसको भी और इसको भी। पहले इसको बना देते हैं, इसको ज़ीरो बनाना बहुत सिंपल है। कैसे ज़ीरो बनाएंगे इसमें, या आर थ्री में, तो मैं लिख देता हूँ, ठीक है, आर थ्री के अंदर ही चेंजेस करने हैं। आर थ्री माइनस, ये आर थ्री है, ये आर वन लिखा है, आर वन वन है ना, उसको थ्री से मल्टीप्लाई कर दो, थ्री से थ्री से मल्टीप्लाई कर दिया वन को, वन थ्री ज़ा थ्री, ये ऑलरेडी थ्री है, थ्री माइनस थ्री दोनों करेंगे जीरो आ जाएगा, खत्म, समझा। ये ऑलरेडी थ्री है, वन को थ्री से मल्टीप्लाई किया वो भी थ्री हो गया, थ्री माइनस थ्री जीरो, खत्म, ईजी है एकदम। एक काम करते हैं, इसको भी साथ में जीरो बना देते हैं, ये भाई साहब को भी साथ ही साथ जीरो बना देते हैं, है ना, दो दो ट्रांसफॉर्मेशन एक साथ कर सकते हैं। ये कौन से इसमें आ रहा है, आर टू में, मतलब ये आर टू में चेंजेस करने हैं। क्या करना, आर टू, ये वन है ना, इसको टू से मल्टीप्लाई कर दो तो टू आर वन, ये भी टू हो गया, two minus two zero, minus कर दो, दोनों क्या हो जाएंगे, जीरो बन जाएंगे। सिंपल एकदम, माइनस कर दो, दोनों क्या हो जाएंगे, जीरो बन जाएंगे। चलो ठीक है, दोनों ट्रांसफॉर्मेशन अप्लाई करते हैं फटाफट। अब ट्रांसफॉर्मेशन अप्लाई करते टाइम मैंने क्या बोला था, जिसमें ट्रांसफॉर्मेशन नहीं करना उनको पहले कॉपी पेस्ट कर लो। Are to change करना, आर थ्री चेंज करना, आर वन कॉपी पेस्ट कर लो, क्योंकि उसमें कुछ चेंज ही नहीं करना है। यहाँ पर एक्स वाई जेड, ठीक है, और वहाँ पर क्या है, वहाँ पर आर वन को सिर्फ कॉपी पेस्ट कर लो, क्योंकि are to are three तो चेंज करना है। चलो देखते हैं क्या चेंज करना है। पहले are to change कर लेते हैं। Are to में क्या चेंज करना है, are to, are to यानी कि two minus two R one, तो टू आर वन इसके करस्पॉन्डिंग में क्या है, वन है, तो टू माइनस टू वन ज़ा टू कितना हो जाएगा, जीरो, यहाँ पे कितना आ जाएगा, जीरो, खत्म हो गया। फिर से are to, are to यानी three minus two R one, R one इसके करस्पॉन्डिंग में क्या है, टू है, तो टू, थ्री माइनस फोर कितना होता है, माइनस वन, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, माइनस वन, खत्म। उसके बाद फिर से are to, are to इस बार क्या माइनस वन है, फिर माइनस टू आर वन, इसके करस्पॉन्डिंग में आर वन क्या है, वन है, तो माइनस वन ठीक है, माइनस टू वन ज़ा टू होता है, कितना आ जाएगा माइनस थ्री, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा माइनस थ्री। सिंपल एकदम, ये ये चीज़ सिंपल लग रही है तुम लोगों को। चलो ठीक है, यहाँ पर भी are to change कर दें। चलो ठीक है, are to, are to मतलब eleven minus two R one, R one उसके करस्पॉन्डिंग में कितना है, एट है, तो इलेवन माइनस टू एट ज़ा कितना होता है, सिक्सटीन होता है, माइनस फाइव आ जाएगा, तो यहाँ पे भी मैं लिख देता हूँ माइनस फाइव, सिंपल एकदम। अब आर थ्री में चेंजेस कर लेते हैं। आर थ्री में देखो क्या करना है, आर थ्री, ये रहा R three three minus three R one, R one यानी वन, थ्री माइनस थ्री कितना हो जाएगा जीरो, खत्म। उसके बाद वापस से आर थ्री, आर थ्री यानी माइनस वन, फिर माइनस थ्री आर वन, इसके करस्पॉन्डिंग में आर वन कितना है, टू है, minus one minus three two जा सिक्स, माइनस सिक्स माइनस वन कितना हो जाएगा माइनस सेवन, खत्म। फिर उसके बाद आर थ्री, आर थ्री यानी माइनस टू, माइनस थ्री आर वन, तो थ्री, इसके करस्पॉन्डिंग में आर वन कितना है, वन है, तो माइनस टू तो ठीक है, थ्री वन ज़ा three, minus two minus three कितना हो जाएगा, माइनस फाइव। सिंपल। लास्ट में उधर चलें, इधर पे देखते हैं, आर थ्री, आर थ्री बोले तो five minus three, R one इसके करस्पॉन्डिंग में कितना एट है, तो five minus twenty four, eight three ज़ा ट्वेंटी फोर होता है ना, ट्वेंटी फोर में से फाइव माइनस करेंगे कितना बचेगा, आई थिंक सो नाइनटीन बचेगा, लेकिन बड़ा नंबर माइनस में तो आ जाएगा माइनस नाइनटीन। खत्म, बस। अब आगे बढ़ते हैं, लास्ट एक स्टेप बचा, किसको ज़ीरो बनाना हम लोगों को, इसको। देखो ये भाई साहब को भी ज़ीरो बनाना ज़रूरी है क्योंकि ये सेवन है, इनको भी ज़ीरो बनाना है ताकि अपर ट्रायंगुलर बने। अब इसको कैसे ज़ीरो बनाएंगे यार, तो सिंपल ही है, ज़्यादा कोई बड़ी बात नहीं है। देखो मैं क्या बोल रहा हूँ, ये कौन से रो में है, थर्ड रो में है ना, तो मतलब मिला जुला के चेंजेस तो थर्ड रो में ही करने हैं। ये आर थ्री है माइनस सेवन, ये वन लिखा हुआ है ना वन, इसको अगर सेवन से मल्टीप्लाई कर दूँ तो आर टू को सेवन से मल्टीप्लाई कर दूँ तो ये भी सेवन हो जाएगा। अब ये भी माइनस सेवन, ये भी माइनस सेवन, दोनों माइनस सेवन माइनस सेवन है, तो दोनों को सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा ताकि ये माइनस सेवन रहे और वो माइनस माइनस क्या हो जाए, प्लस सेवन बन जाए, दोनों कट के जीरो हो जाए। ठीक है, चलो हो गया इतना काम, करते फटाफट अप्लाई करते हैं। आर थ्री में चेंज करना है तो R one R two copy paste कर लो। आर वन क्या है one two one copy paste, R two क्या है zero minus one minus three copy paste, R three रहने दो, यहाँ पर X Y Z, R one क्या है एट है, आर टू क्या है माइनस फाइव है, आर थ्री इसका क्या है माइनस नाइनटीन रहने दो। ठीक है, आर थ्री चेंज करना है, आर थ्री में क्या चेंज करना है, आर थ्री, तो ये रहा R three zero minus seven, R two, R two क्या है जीरो, सब जीरो जीरो है, जीरो ही आने वाला है। ठीक है, वो अच्छी बात है। फिर आर थ्री, आर थ्री यानी माइनस सेवन, ये तो मैंने पहले ही कैलकुलेशन कर लिया था ना, आर थ्री यानी माइनस सेवन है, फिर माइनस सेवन, आर वन यानी कितना, आर टू यानी कितना minus one minus seven, seven one जा seven minus minus plus plus seven cut के जीरो आ जाएगा। तो हम लोगों ने पहले इसीलिए तो किया है हम लोगों ने ताकि जीरो बन सके। ठीक है, फिर आगे करते हैं, फिर आर थ्री कितना minus five minus five minus seven, R two कितना माइनस थ्री है तो माइनस थ्री, माइनस फाइव तो ठीक है, minus minus plus seven three ज़ा ट्वेंटी वन, तो plus twenty one, twenty one में से माइनस फाइव करेंगे कितना बचेगा सिक्सटीन, कितना बचेगा सिक्सटीन, वेरी गुड। इधर भी कर देते सेम चेंजेस, आर थ्री यानी minus nineteen minus seven, R two, R two यानी माइनस फाइव है, माइनस नाइनटीन तो ठीक है, minus minus plus seven five ज़ा thirty five, thirty five, thirty five में से नाइनटीन माइनस करेंगे कितना बचता है, टेन माइनस करेंगे ट्वेंटी फाइव बचेगा, फिर और टेन माइनस कर देंगे तो कितना बचेगा फिफ्टीन, तो एक ज़्यादा सिक्सटीन बचेगा, कितना बचेगा सिक्सटीन। ओके, मेरी कैलकुलेशन गलत तो नहीं है, चलो फिफ्टीन में से नाइन माइनस करता हूँ मैं, कितना बचेगा फोर सिक्स बचेगा। ओके, टू में से वन सिक्सटीन बचेगा, वेरी गुड। तो ओके ठीक है, ये ठीक हो गया। और नाउ रेडी बन गया अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स। देखो ना, ये ऊपर की ट्रायंगल में सब है और नीचे तीनों क्या है जीरो है, मतलब अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स बन चुका है। अब बारी है ये मैट्रिक्स को ओपन करने की, तो ओपन अप कैसे होगा, ओपन अप कैसे होगा हम लोग ऑलरेडी जानते हैं। ओपन अप ऐसे होगा, ये इससे मल्टीप्लाई होगा, तो one into X is X, two into Y is Y, तो टू वाई, One into z is z, तो plus z is equals to सामने एट है, तो यहाँ पर आ जाएगा एट। ये फर्स्ट इक्वेशन, ठीक है, है ना, ध्यान से देखना, तीनों को ऐसे लाइन से लिखते हैं। सेकंड वाला इसके साथ जाएगा, जीरो एक्स मतलब नहीं है, माइनस वन वाई से मल्टीप्लाई हो रहा है तो माइनस वाई हो जाएगा, माइनस थ्री जेड से मल्टीप्लाई हो रहा है तो minus three z equals to, ठीक इनके सामने क्या माइनस फाइव है तो माइनस फाइव खत्म। और लास्ट में ये लास्ट वाला मल्टीप्लाई होगा इससे, जीरो एक्स मतलब ही नहीं है, जीरो वाई मतलब ही नहीं, सिक्सटीन जेड, सिर्फ क्या बचा sixteen z is equals to इनके सामने क्या लिखा है सिक्सटीन, तो सिक्सटीन। अब देखो फाइनल में से निकालना चालू करेंगे वैल्यू, यहाँ से z की वैल्यू निकल जा रही है, इस सिक्सटीन को उधर भेज दो तो z is equals to sixteen upon में सिक्सटीन कटेगा कितना आ जाएगा वन, तो z is equals to one, z की वैल्यू मिल गई। अब एक काम करो, इस z की वैल्यू जो आई ना वन, उसको इस वाले इक्वेशन में पुट करते हैं, तो ये माइनस वाई ऐसे ही रहेगा, माइनस थ्री ऐसे ही रहेगा, z की जगह क्या आ जाएगा one is equals to minus five, minus y ऐसे ही रहेगा, माइनस तो रहेगा ही, थ्री वन ज़ा three is equals to minus five. मेरे को y की वैल्यू चाहिए ना, तो मैं क्या करूँगा, ये जो माइनस थ्री है इसको इधर से भेज दूंगा उधर, तो ये उधर से इधर से उधर जाके क्या हो जाएगा प्लस थ्री, तो माइनस वाई यहाँ पे बचा, वहाँ पे माइनस फाइव था, ये माइनस थ्री उसके बाजू में चला गया, क्या हो गया plus three, minus y is equals to वहाँ पे क्या हो जाएगा minus y plus three minus two, minus minus cut गया, y is equals to two, easy simple एकदम। देखा वही z की जगह वन डाला, थ्री वन ज़ा थ्री, माइनस थ्री को उधर प्लस थ्री, माइनस टू कटा टू, आ गया सिंपल। y की वैल्यू मिल गई टू, z की वैल्यू मिल गई वन। अब z और y की वैल्यू इधर पुट कर दो, तो x प्लस टू, y की वैल्यू कितनी आ गई है टू, प्लस z की वैल्यू कितनी आ गई one is equals to eight, x plus two two से कितना होता है four, plus one is equals to eight, तो x plus five plus four plus one कितना होता है five is equals to eight, plus five को उधर भेज दूंगा माइनस फाइव हो जाएगा, एट माइनस फाइव कितना आ गया थ्री। वाओ, थ्री टू वन आर अपनी वैल्यूज, कितना इजी है ना। सोचो इसमें थ्री बाय थ्री का मैट्रिक्स भी रिडक्शन मेथड से करना बहुत आसान है, बस तुमको इन तीनों को जीरो बनाने में थोड़ी सी मेहनत करनी है, बाकी कुछ नहीं है, बाकी तो सब चिंदी है, ठीक है। चलते अपने लास्ट क्वेश्चन की तरफ। इस क्वेश्चन में रिडक्शन में अपने को चार ही क्वेश्चन थे, चौथा अपना लास्ट क्वेश्चन है, इसको देख लेते हैं। अब इसको क्या करना है, वही सेम ही काम करना है इसको भी। वैसे भी पहले गिवन इक्वेशंस लिख लेते हैं, पहले क्या लिख लेते हैं गिवन इक्वेशंस। क्या क्या equation, x plus z, x plus y plus z is equals to one, वाह, two x plus three y, two x plus three y plus two z is equals to two, plus two z is equals to two, और x plus y, x plus y plus two z is equals to four. एक बार इक्वेशन चेक करना ज़रूरी है। परफेक्ट, two three two, two three two, two सही है, one one two four, very good, एकदम परफेक्ट है। अब चलो लिखते हैं फटाफट। ये क्वेश्चन नंबर वन, ये टू और ये थ्री, और अब हम लिखेंगे इसका कौन सा फॉर्म, मैट्रिक्स फॉर्म। तो मैं यहाँ पे लिखते हैं फटाफट, इन मैट्रिक्स फॉर्म।
तो मैट्रिक्स फॉर्म में कैसे लिखा जाएगा, एक मैट्रिक्स बनेगी थ्री बाई थ्री की बड़ी वाली, है ना, क्या आ जाएगा one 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 one, sorry one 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 two three two two three two one one two, तो वन वन टू, ठीक है। यहाँ पे एक और मैट्रिक्स बन जाएगा, यहाँ पे क्या आ जाएगा एक्स वाई और जेड आ जाएगा, सिंपल एकदम। और उस साइड देखेंगे तो क्या आ जाएगा, उस साइड आ जाएगा अपना ये one two four, one two का फोर, वेरी सिंपल मैट्रिक्स बन गया। अपर ट्रायंगुलर बनाना है, मतलब इसको ज़ीरो बनाना है, इसको ज़ीरो बनाना है और इसको ज़ीरो बनाना है। तो पहले हम लोग किनको ज़ीरो बनाएंगे, पहले हम लोग इसको ज़ीरो बनाते हैं। ये कौन से रो में, ये रो थर्ड में है, मतलब सारे चेंजेस थर्ड रो में करने हैं। और करना क्या है, थर्ड रो आर थ्री, ये वन ऑलरेडी है, इसको आर वन में से माइनस कर दो, माइनस आर वन, है ना, ये भी वन ये भी वन, दोनों माइनस होके ज़ीरो हो जाएंगे, सिंपल एक तो एकदम। फिर इसको भी साथ में ज़ीरो बना देते हैं इसको, है ना, ये क्या है आर टू में, तो चेंजेस किधर करने पड़ेंगे आर टू में, आर टू में चेंजेस करने, क्या चेंजेस करने आर टू, ये टू है पर ये वन है, तो मैं क्या करूँगा इस वन को टू बनाऊंगा, कैसे टू बनाऊंगा, उसको आर वन को टू से मल्टीप्लाई करके, तो टू वन सा टू हो जाएगा। फिर ये दोनों जब माइनस हो जाएंगे तो आंसर कितना आ जाएगा ज़ीरो, सिंपल। ये दो ट्रांसफॉर्मेशन हम लोग फटाफट कर लेते हैं और अपने दोनों क्या बन जाएंगे, वो ज़ीरो ज़ीरो बन जाएंगे। देखो ट्रांसफॉर्मेशन किधर करना, आर टू और आर थ्री में, आर वन में तो नहीं करना, आर वन लिख के रख लो वन वन वन, यहाँ पे एक्स वाई जेड तो पूरा ही लिखा जाएगा, है ना, और वहाँ पे भी रो वन लिख के रख लो क्योंकि उसमें चेंज नहीं करना है, बाकी नीचे दोनों में चेंज होने वाला है, ठीक है। चलो ठीक है चेंज करते हैं, क्या चेंजेस हैं, पहले आर टू करते हैं। आर टू में R two minus two R one है, तो आर टू यानी two minus two, R one उसके करस्पॉन्डिंग में क्या है वन है, टू माइनस टू वन ज़ा टू कितना हो जाएगा जीरो, तो इधर आ जाएगा जीरो, खत्म। फिर देखो आर टू यानी three minus two, R one यानी one, three minus two one ज़ा टू होता है, थ्री माइनस टू कितना होता है वन, तो यहाँ पे आ जाएगा वन, सिंपल। फिर से आर टू, आर टू यानी कि two minus two R one, R one क्या है वन है, one, two minus two one ज़ा कितना होता है टू, टू माइनस टू कट के आ जाएगा जीरो, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा जीरो, सिंपल एकदम, ठीक है। अब चलो यही सेम इधर भी करना पड़ेगा, आर टू, आर टू यानी two minus two R one, R one इसके करस्पॉन्डिंग में क्या है वन है, तो टू माइनस टू वन ज़ा टू, टू माइनस टू कितना हो जाएगा जीरो, इधर भी आ गया जीरो। वाओ इस लाइन में कुछ ज़्यादा ही नहीं जीरो आ गया, ये भी जीरो, ये भी जीरो, ये भी जीरो, अच्छा चलो ठीक है। अब आर थ्री करते हैं, R three minus R one, one minus one, one minus one zero, R three minus R one, one minus one कितना हो जाएगा जीरो, टू माइनस वन कितना हो जाएगा वन, और यहाँ पर हो जाएगा फोर माइनस वन कितना हो जाएगा थ्री, सिंपल एकदम। ये बन गया अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स, ये भी बन गया, देखो ये भी जीरो, ये भी जीरो, ये भी जीरो, कुछ और करने की जरूरत ही नहीं अपने को। सॉल्व करो सीधा, अब ओपन अप कर दो जितने भी मैट्रिक्स वगैरह सबको ओपन कर देते हैं फटाफट, है ना, क्योंकि डायरेक्टली तीनों जीरो बन गए, हम तो इन दोनों को बना रहे थे, ये अपने आप ही बन गया। अब ओपन कैसे होगा, ये इससे मल्टीप्लाई होगा तो one X one Y one Z, यानी एक्स plus y plus z is equals to क्या है वहाँ पे वन है, कॉमा ये इससे मल्टीप्लाई होगा तो यार जीरो एक्स का मतलब नहीं है, वन वाई यानी वाई लिखेंगे, जीरो जेड का मतलब नहीं है, सिर्फ वाई का मतलब है, इज इक्वल्स टू वहाँ पे क्या दिया जीरो, तो जीरो, वाई की वैल्यू मिल गई सीधे जीरो। थर्ड वाला भी देखते हैं, जीरो एक्स मतलब नहीं, जीरो वाई मतलब नहीं, वन जेड यानी कि जेड इज इक्वल्स टू क्या यहाँ पे थ्री है। देखो यार कितना मस्त है, y is equals to zero, z is equal to three, y और जेड मिल गया, इधर पुट कर दो तो यहाँ पे x प्लस वाई की वैल्यू कितनी आई जीरो, जेड की वैल्यू कितनी आई three is equals to one, तो x प्लस जीरो का मतलब नहीं three is equals to one, इस प्लस थ्री को उधर भेज दो माइनस थ्री हो जाएगा, वन माइनस थ्री कितना आ जाएगा माइनस टू, ये आ गया माइनस टू, खत्म। X is equals to minus two, y is equals to zero, z is equals to three और अपने को आंसर मिल गया। समझ में आया? बस तुमको एक चीज़ का ध्यान देना है, पूरे के पूरे रिडक्शन मेथड में ये ट्रांसफॉर्मेशन करने तुम्हें आना चाहिए थोड़ा बहुत, इतना ज़्यादा नॉलेज की ज़रूरत नहीं है। ये कितनी बार मैं करवा चुका हूँ, कितना आसान है ये, ठीक है। और बस इसी के साथ ये जो वीडियो है इसको यहीं पर ख़त्म करते हैं। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.